नमस्ते बच्चों, shrutlekh की श्रृंखला का ये सोलहवां ऑडियो है और आज हम लिखने वाले हैं बड़े ऊ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, बड़े आ की मात्रा और अन्य अक्षरों से मिलकर बने शब्द और इन शब्दों से मिलकर बने वाक्य। तो आप तैयार हो गए होंगे आपकी पेंसिल और इरेजर के साथ। प्रयास करिएगा कि आप अपनी इरेजर का इस्तेमाल कम से कम करें। खूब ध्यान से सुनिएगा और लिखना शुरू करें। पहला वाक्य, राजू राजू राजू, दूध दूध दूध, पी पी, प में बड़ी ई की मात्रा निकल रही है। राजू दूध पी, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, रूपा रूपा रूपा, झूला झूला झूला, झूल, रूपा झूला झूल, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, धूल धूल धूल, मत मत, उड़ा उड़ा। उड़ा कैसे लिखते हैं? ड के नीचे बिंदी, ड़ा, उड़ा, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, सूरज सूरज सूरज, डूब डूब डूब, गया गया, सूरज डूब गया। बहुत अच्छे, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, धूप धूप धूप, जला जला, धूप जला, पूर्ण विराम। अगला वाक्य, आलू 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 आलू, और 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 मूली मूली आलू और मूली ला। आलू और मूली ला। पूर्ण विराम। अगला वाक्य, आलू आलू की की क पर बड़ी की मात्रा, आलू की भाजी भाजी। कॉमा लगाइए। उसके बाद लिखिए पूड़ी पूड़ी पूड़ी। अड़ा कैसे लिखना है? ड के नीचे बिंदी लगाएँगे, बन गया अड़ा। शब्द है पूड़ी, प पर बड़े ऊ की मात्रा निकल रही है और अड़ा पर बड़ी ई की मात्रा। तो आलू की भाजी, कॉमा लगाकर पूड़ी खा खा। पूर्ण विराम। अगला वाक्य, अमरूद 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 और और औ कैसे लिखेंगे? तो औ जो स्वर होता है उसे यहाँ पर लिखना है। एक डंडा और दो मात्राएँ लगती हैं आ के साथ, बन जाता है औ। और अमरूद और शहतूत शहतूत, श कौन सा? शलजम वाला श। शहतूत ला, अमरूद और शहतूत ला। पूर्ण विराम। अगला वाक्य, खरबूजा, ख र बू जा, खरबूजा और और खरबूजा और तरबूज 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 खूब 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 खा खा। तो पूरा वाक्य हुआ, खरबूजा और तरबूज खूब खा। पूर्ण विराम। आगे लिखेंगे अगला वाक्य, रामू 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 आया आया आया, रामू आया। और उसके बाद भालू लाया। तो पूरा वाक्य हुआ, रामू आया, भालू लाया। ध्यान से लिखिएगा। वाक्य पूरा हो गया हो तो पूर्ण विराम लगाना न भूलें। अगला वाक्य, रामू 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 आ डमरू बजा। पूरे वाक्य को एक बार में ही ध्यान से सुनने का प्रयास करें और फिर लिखिए। रामू आ डमरू बजा। पूर्ण विराम। बहुत अच्छे। रामू आ डमरू बजा। पूर्ण विराम लगाइए। और अब आज के shrutlekh का आखिरी वाक्य ध्यान से सुनिए। कालू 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 भालू कालू भालू ठुमक ठुमक कर नाच दिखा। पूरे वाक्य को सुनिए। कालू भालू ठुमक ठुमक कर नाच दिखा।
कालू भालू ठुमक ठुमक, ये दो बार लिखना है ठुमक को। ठ पर छोटे ऊ की मात्रा निकल रही है। वाक्य हुआ कालू भालू ठुमक ठुमक कर नाच दिखा दिखा। द पर छोटी ई की मात्रा निकल रही है और इस प्रकार ये वाक्य पूरा हुआ। पूर्ण विराम लगा लीजिए। बहुत अच्छे। तो आज का shrutlekh यहाँ पर समाप्त होता है। आपसे मिलते हैं अगले ऑडियो में।